Hello everyone, welcome back to my channel. आप सभी का बहुत बहुत स्वागत है मेरे चैनल में। और आज के इस वीडियो में हम जानने की कोशिश करेंगे कि आपके पर्सन क्या सोच रहे हैं आपके बारे में candle wax reading में। तो प्लीज़ आपको पॉजिटिव रहना है और अपने पार्टनर को याद ज़रूर करना है। अगर आप नए हैं मेरे चैनल पर तो प्लीज़ सब्सक्राइब कीजिए मेरे चैनल को और सपोर्ट कीजिए। साथ ही साथ आप आ, मुझसे पर्सनल रीडिंग भी बुक कर सकते हैं। मेरा नंबर स्क्रीन के ऊपर है और डिस्क्रिप्शन बॉक्स में भी है। इंस्टाग्राम का लिंक भी वहां पर दिया गया है, इंस्टाग्राम पर भी आप मुझे फॉलो कर सकते हैं। ये जनरल रीडिंग है, so whatever resonates with you, whatever is matching with your situation, जो भी आपके सिचुएशन के साथ आपको मैच होते हुए नजर आता है वही आपकी एनर्जी है। बाकी का छोड़ दीजिए, किसी और की एनर्जी भी हो सकती है। डिटेल रीडिंग जानने की कोशिश करेंगे, चाहे आपके पर्सन, आपके पार्टनर मेल है या फीमेल है, दोनों के लिए रीडिंग है, वो मैरिड है या सिंगल है, इससे कोई मतलब नहीं है। बस अपनी एनर्जी के ऊपर फोकस कीजिए और जिस भी व्यक्ति से आप प्यार करते हैं, मोहब्बत करते हैं, उनको याद करने की कोशिश कीजिए। तो इस tarot का डेक से हम पहले चेकआउट करेंगे कि उनके एनर्जी में क्या बदलाव आया है, उसके बाद हम चेकआउट करेंगे candle wax में कि वो क्या सोच रहे हैं। एंजल्स मुझे प्लीज गाइड करें, आर्कएंजल माइकल मुझे प्लीज गाइड करें, angels and universe and divine मुझे प्लीज गाइड करें, एंजल्स एंड यूनिवर्स मुझे प्लीज गाइड करें, मुझे बताएं जो भी व्यूवर्स अभी इस वक्त परेशान है अपने पार्टनर को लेकर, उनकी पर्सन की current feelings में आज क्या है। यहाँ पर कुछ कार्ड्स आ रहे हैं, अपने आप फ्लिप हो रहे हैं, वो कार्ड्स हम लेंगे क्योंकि अभी अभी कार्ड्स को चार्ज किया हुआ है। तो देखेंगे यहाँ पर कि एनर्जी क्या है, क्या फुल मून की एनर्जी क्या आपकी पर्सन के ऊपर इफेक्ट किया है, इस पर्सन के माइंड के ऊपर क्या ये सोच रहे हैं या विचार कर रहे हैं, जानने की कोशिश करेंगे। यहाँ पर और एक ही कार्ड लेंगे हम। चलिए देखते हैं यहाँ पर क्या क्या कार्ड्स आए हैं। सबसे पहले जो कार्ड यहाँ पर आए हैं सिक्स ऑफ पेंटिकल्स, यानी कि जितना आपने प्यार किया इस पर्सन को, शायद ही उसने उस पर्सन ने आपको प्यार दिया होगा। कभी कभार ये पर्सन आपको इग्नोर करते होंगे, ऑन ऑफ सिचुएशन रहा होगा इस रिश्ते में, तो अभी ऐसा नहीं रहेगा। इस पर्सन को पता चला है कि जितना आपने दिया उतना रिटर्न में आपको नहीं मिला है। इस चीज का एहसास ये पर्सन को होने लगा है। तराजू यहाँ पर आप देख सकते हैं ना, तो जब इक्वल होगा तो रिश्ता मजबूत बनेगा, जब इक्वल नहीं होगा तो धीरे-धीरे एक पर्सन दूर चला जाएगा, क्योंकि उसको जो एक्सपेक्टेशंस हैं वो पूरी नहीं हो रही उस रिश्ते में या प्यार नहीं मिल रहा है। तो सिक्स ऑफ पेंटिकल्स, जैसा आपका कर्म वैसा आपका फल। अगर आपने बहुत ही अच्छा किया है इस पर्सन के लिए, आप तरसे हैं, तड़पे हैं, इनके सिवा और किसी के बारे में नहीं सोचा है। जब से ये पर्सन आपको मिले हैं, हो सकता है कि आपका फोकस इस पर्सन के ऊपर रहा है। इनकी खुशी के लिए आपने हर चीज़ करने की कोशिश की है और अभी भी करते हैं। अगर ये no contact सिचुएशन में अगर पार्टनर है तो अभी भी आपको इनकी ही फिक्र ज़्यादा है। अपने घर के लोगों से बढ़कर ये पर्सन आपके लिए सब कुछ है। ये पर्सन मतलब आपकी दुनिया आपने मान लिया है, भले ये पर्सन आपको अपनाए ना अपनाए, आपका प्यार कम नहीं होगा, यही कहता है यहाँ पर सिक्स ऑफ पेंटिकल्स की एनर्जी। नेक्स्ट यहाँ पर कार्ड जो आया है वो है knight of swords. Knight of swords अगर देखा जाए यहाँ पर तो ये पर्सन आपकी तरफ बढ़ना चाहते हैं, लेकिन ऐसा कोई है ना जो इनको अटका कर रखा है। हो सकता है third party है आप दोनों के बीच, क्योंकि ये भी कार्ड यही कहता है कि जगल करते हुए नजर आते हैं पर्सन। तो यहाँ पर दो लोगों के बारे में आपके पार्टनर सोच रहे हैं। अगर ये मैरिड है तो अपनी पार्टनर और आपके बारे में, दोनों के बारे में कैसे खुश रखना है उसके बारे में सोच रहे हैं, या फिर उनका हो सकता है ना कि ये मैरिड लाइफ में खुश नहीं है तो आपके साथ आगे बढ़ते हुए मुझे नजर आते हैं, आपके साथ उनको रिश्ता रखना है, या आप मैरिड है तो इस पार्टनर के साथ आपको रिश्ता रखना है, ऐसी वाइस वर्सा एनर्जी भी यहाँ पर मुझे नजर आती है। तो यहाँ पर थर्ड पर्सन मुझे दिखाई देता है नाइट ऑफ सोर्ड्स की एनर्जी में, और ये पर्सन ना बहुत ज्यादा उतावले हो रहे हैं। आपकी तरफ से क्या होगा, रिस्पॉन्स कैसा होगा? अगर no contact सिचुएशन है तो क्या अभी तक आप उनके बारे में सीरियस हैं, क्या अभी भी उनके बारे में आप सोच रहे हैं? ये सब सवालों के जवाब ये पर्सन कहीं ना कहीं इनका माइंड यहाँ पर ऐसा है ना कि काम में अगर है या अपनी जो भी वो करते हैं, बिजनेस करते हैं, जॉब करते हैं, वहां पर है, लेकिन उनका जो दिमाग है उसमें ख्याल आपके हैं, आपकी सोच है, आपके विचार है, बस आपसे जुड़ी हुई बातें इस पर्सन को याद आ रही हैं, ऐसा मुझे यहाँ पर लगता है। मतलब बैठे तो किसी और जगह पर है, लेकिन इनका मन या दिल आप में ही जैसे कि अटका हुआ मुझे नजर आता है। यहाँ पर ये पर्सन ऐसे भी मुझे लगता है ना कि अगर, अगर ये पर्सन और आपके बीच third party कोई थी तो ये पर्सन अपना प्यार आपको कन्फेस कर सकते हैं, आपको प्रपोज वो कर सकते हैं, कह सकते हैं कि मैं तुम्हारे बिना नहीं जी सकता। क्योंकि यहाँ पर third party की बात मैंने इसलिए की है क्योंकि थ्री ऑफ सोर्ड्स की एनर्जी में आई। आप देख सकते हैं थ्री ऑफ सोर्ड्स जहां पर तीन खंजर एक दिल में है, तो तीन लोगों के दिल यहाँ पर टूटे हैं। अब ये पर्सन को सिलेक्ट करना है, पर्सन को सोचना है, या हो सकता है कि आपको सोचना है। अगर आप मैरिड हैं तो आपको सोचना है कि किसके साथ आप खुश रह सकते हैं, क्योंकि हो सकता है शादी के बाद भी प्यार हो सकता है। ज्यादा करके तब होता है जब अरेंज मैरिज होती है, आपके मनपसंद पार्टनर के साथ आपका रिश्ता नहीं होता है और फैमिली के दबाव में आकर अगर आप शादी करते हैं तो हो सकता है कि आगे जिंदगी के मोड़ पर आपको किसी से भी मोहब्बत हो सकती है। ये नेचुरल है।
तो यहाँ पर मुझे ऐसा लगता है कि अभी एक तो पार्टनर बहुत ज़्यादा कंफ्यूज्ड है आ, कि किसके साथ आगे जाना है, या तो आप कंफ्यूज्ड हैं, लेकिन एक दूसरे को नहीं भुला पा रहे हैं। ये मुझे यहाँ पर साफ-साफ दिखाई देता है कि इनको भुलाना बहुत मुश्किल है। आगे की एनर्जी की बात करें तो चैरियट का कार्ड है जो कि बहुत ज़्यादा पॉजिटिव, और ये पर्सन आपकी तरफ ही आते हुए मुझे नजर आते हैं। इनकी एनर्जी आपके एनर्जी के साथ कहीं ना कहीं फ्रीक्वेंसी मैच होने लगी है। हो सकता है कि आपका मैनिफेस्टेशन काम कर रहा है, तो इनका दिल आपकी तरफ खींचा चला आ रहा है। ये पर्सन ना आपकी तरफ खींचे चले आ रहे हैं, ऐसा मुझे लगता है। वो मैग्नेटिज्म है, वो आपका ऑरा है, आपकी एनर्जी है जो ये पर्सन के ऊपर इफेक्ट हो रहा है। हो सकता है न्यू मून की एनर्जी इफेक्ट हो रही है, ये पर्सन आपको बहुत ज़्यादा मिस कर रहे हैं, आप तो इंतजार कर ही रहे हैं और ये पर्सन अभी तक दूर ही थे तो आपकी तरफ ट्रैवल करके आते हुए मुझे नजर आते हैं। और एनर्जी बहुत ही पॉजिटिव है, पॉजिटिव इंटेंशन के साथ आ रहे हैं, आपके साथ रीयूनियन के इरादे से आ रहे हैं, आपको कमिटमेंट देने के इरादे से आ रहे हैं, या जो भी आपने उनसे चाहा था और वो आपकी इच्छा अगर पूरी नहीं की थी तो वही सोचकर वो आपकी तरफ बढ़ते हुए मुझे उनके कदम दिखाई देते हैं। नेक्स्ट है पेज ऑफ कप्स की एनर्जी। ये पर्सन थोड़े से एज में कम हो सकते हैं, जैसे कि 22 साल से 28 साल की एज में आपके पार्टनर, बहुत से लोगों के पार्टनर या आपकी एज इतनी हो सकती है, 22 से लेकर 28 के बीच में आप दोनों हो सकते हैं। तो थोड़ी सी नादानी है यहाँ पर, लेकिन प्यार में सीरियस है। नादानी है यानी कि अच्छे तरीके से सेटल नहीं है अपने फ्यूचर को लेकर, या फिर अपने करियर में कुछ नहीं कर रहे हैं, या करना चाहते हैं लेकिन अभी उम्र कम है तो धीरे-धीरे सेटल हो रहे हैं, लेकिन प्यार में जैसे ना कि ये पड़ गए, अभी क्या कर सकते हैं, प्यार तो हो गया, तो प्यार को भी निभाना चाहते हैं, करियर को भी टाइम देना चाहते हैं। पेज ऑफ कप्स, यहाँ पर मुझे ऐसा लगता है कि ये पर्सन अपने दिल की बात सुनकर आगे बढ़ रहे हैं। आपके पार्टनर जो है उनका दिल क्या कहता है, इनका दिल ऐसा मुझे यहाँ पर लगता है स्ट्रांगली ये कार्ड देखकर कि आपके लिए धड़कता है, आपके बारे में सोच विचार कर रहे हैं पर्सन, तो ये पर्सन एक फाइनल डिसीजन ले सकते हैं, या फिर दोनों बात करके ये बता सकते हैं एक दूसरे को कि हमको थोड़ा सा रुकना चाहिए, इस रिश्ते में मुझे भी आगे बढ़ना है। आपके पार्टनर भी ये कह सकते हैं ना कि मुझे भी तुम्हारे साथ ही आगे जाना है, तो थोड़ा रुक जाओ। एक दूसरे के लिए सपोर्ट करते हैं, आगे बढ़ते हैं और सही वक्त आने पर हम लोग शादी कर सकते हैं। ऐसे मुझे एनर्जी यहाँ पर नजर आती है। नाइट ऑफ पेंटिकल्स की एनर्जी है, हर खुशी ये पर्सन, वही मैंने कहा ना कि पेज ऑफ कप्स है तो नादानी है, आगे जाकर ये पर्सन आपको हर खुशी देना चाहते हैं। हो सकता है आपके बहुत सारे सपने हैं, आप अगर ये जॉइंट फैमिली में रहते हैं तो आपने कहा होगा कि मुझे जॉइंट फैमिली में एडजस्ट करना बहुत मुश्किल होगा, तो हम सेपरेट रहते हैं, तो उसके लिए पैसे चाहिए एक घर लेने के लिए, तो ये सब चीज़ें ये पर्सन आपके लिए कर सकते हैं अगर आपने ऐसा कहा है तो। आपका हर सपना पूरा करने के लिए ये पर्सन बहुत ही मेहनती मुझे लगते हैं, मेहनत करेंगे, पैसे कमाएंगे, ऐसा मुझे लगता है, क्योंकि पेंटिकल्स की एनर्जी है तो पैसों से रिलेटेड यहाँ पर मुझे नजर आता है पेंटिकल्स की एनर्जी। यही कहते हैं ना कि ये पर्सन सेटल होना चाहते हैं, फाइनेंशियली इंडिपेंडेंट होना चाहते हैं। आपका हर एक सपना या हर एक जो भी बोझ है आपके ऊपर, जो भी जिम्मेदारियां हैं, वो कहीं ना कहीं अपने ऊपर लेना चाहते हैं, आपका बोझ हल्का करना चाहते हैं। ये पर्सन सच में आप, आपके साथ बहुत ही सीरियस है और इंटरेस्टेड भी है इस रिश्ते में आगे बढ़ने के लिए। तो आपको भी सपोर्ट करना चाहिए इस पर्सन को, गुस्सा नहीं करना चाहिए अभी इस वक्त। ये पर्सन को थोड़ा सा फ्रीडम देना चाहिए कि वो जो भी कर रहे हैं आप दोनों के लिए कर रहे हैं। ये सोचकर अगर आप पॉजिटिवली इस पर्सन को स्वीकार करते हैं या ये इनकी जो बात है वो मानते हैं तो रिश्ता बहुत आगे रहेगा, अच्छा, ऐसा मुझे फील होता है। अगर ये पर्सन को अगर हर्ट किया है आपने, या आपकी बातों की वजह से ये पर्सन हर्ट हुए हैं, या फिर आपके किसी भी एक्शन के वजह से ये पर्सन हर्ट हुए हैं, आपसे दूर हुए हैं, तो भी ये पर्सन वापस आपकी ज़िंदगी में आते हुए मुझे नजर आते हैं, क्योंकि यहाँ पर मैजिशियन का कार्ड है। तो ये पर्सन की यहाँ पर मुझे ऐसा ऑरा है ना कि आप, आप इनके सिवा और किसी के बारे में सोचना ही नहीं चाहते। ऐसा नहीं है कि आपको कोई रिश्ता नहीं आएगा या आपको कोई दूसरा लाइफ पार्टनर नहीं मिलेगा। ये इंसान है, इंसान की दुनिया है और यहाँ पर वक्त बदलता रहता है, लेकिन आपका दिल इसी पर्सन में अटका हुआ है, इनके सिवा आपको नहीं जाना है आगे। और आपके पार्टनर को भी यही लगता है कि ये आपसे दूर तो चले गए, लेकिन दिल आपको देकर ही गए, दिल आपके पास है उनका, उनका दिल आपके लिए धड़कता है। तो ये पर्सन लौट कर आते हुए मुझे नजर आते हैं और पक्का डिसीजन ये पर्सन का है कि अभी मैं जा तो रहा हूँ लेकिन वापस मुझे तुम्हारे पास ही आना है, ऐसा वो कहना चाहते हैं कि वापस ये पर्सन ज़रूर आपकी ज़िंदगी में रिटर्न आने वाले हैं, क्योंकि ये आपके बिना नहीं रह सकते। ऐसी फीलिंग्स यहाँ पर उनकी मुझे नज़र आती हैं। और यहाँ पर ये एक टाइप के जादूगर है। आपको ऐसा लगता होगा ना कि क्यों मुझे इस पर्सन की हमेशा याद सताती है, क्यों ये पर्सन मेरे ध्यान से जाते ही नहीं है। एक पल के लिए ऐसा नहीं हुआ होगा ना कि पर्सन की याद ना आई हो, खाना खाते वक्त, सोते वक्त, या आप कहीं शॉपिंग पर गए, घूमने गए, तो ये पर्सन जैसा हर जगह पर आपको दिखाई देता है कि वही होगा, वही होगा, ऐसा कुछ, क्योंकि ये आपके ध्यान में 24 घंटे चलता है इस पर्सन की बातें, इस पर्सन के साथ बिताया हुआ वक्त, तो ये कहीं ना कहीं आपको आगे बढ़ने नहीं देता है। लेकिन प्योर लव मुझे दिखाई देता है। ये जो आपने वक्त गुजारा है इस पर्सन के साथ, इसका रिवॉर्ड आपको यूनिवर्स देगा। मतलब रीयूनियन यहाँ पर तो होगा ही होगा, साथ ही साथ ये पर्सन आपको लेकर अगर सीरियस नहीं थे तो सीरियस होने वाले हैं, रिश्ता निभाना चाहते हैं, तो कहीं ना कहीं आपको थोड़ा सा एडजस्ट करना है इस पर्सन के साथ। साथ ही साथ ये पर्सन भी आपका साथ निभाएंगे, आपका साथ नहीं छोड़ेंगे, ऐसा मुझे यहाँ पर लगता है। तो प्लीज़ पॉजिटिव रहिए और उस पर्सन के बारे में ज़रूर सोचिए, क्योंकि हम कैंडल वैक्स में भी देखने की कोशिश करेंगे कि पर्सन क्या सोच रहे हैं आज आपके तो कैंडल के फ्लेम के ऊपर फोकस करके इस पार्टनर का नाम लेना है आपको तीन से सात बार। एंजल्स एंड यूनिवर्स मुझे प्लीज गाइड करें, आर्क एंजल माइकल मुझे प्लीज गाइड करें, डिवाइन एंड यूनिवर्स मुझे प्लीज गाइड करें। जितने भी व्यूवर्स अभी इस वक्त ये वीडियो को देख रहे हैं, उनके पर्सन, उनके पार्टनर की current feelings आज क्या है प्लीज बताएं। Angels and universe please guide करें। तो सबसे पहले यहाँ पर इन्फिनिटी सिंबल बना हुआ है और इन्फिनिटी सिंबल यही कहता है कि ये जन्मों जन्मों का रिश्ता है, अटूट बंधन यहाँ पर मुझे दिखाई देता है। जैसे कि मैजिशियन कार्ड में भी आप देख सकते हैं यहाँ पर इन्फिनिटी सिंबल बना हुआ है। इन्फिनिटी सिंबल यही कहता है ना कि ये पर्सन दिल से हमसे मोहब्बत करते हैं, दिल से प्यार करते हैं और ये इस जन्म का ही रिश्ता नहीं है। आप अगर आपको ऐसा लगता है ना कि क्यों ये पर्सन की याद मेरे दिल से, मेरे दिमाग से जाते नहीं है, ये पर्सन ने ऐसा क्या जादू किया है मेरे ऊपर जो कि मैं भुला नहीं पाता या भुला नहीं पाती, तो यहाँ पर इन्फिनिटी सिंबल ऐसा ही नहीं बना है। यहाँ पर आप देख सकते हैं वह ये कहने की कोशिश करना चाहते हैं इन्फिनिटी सिंबल कि जन्मों जन्मों का रिश्ता है, इसी पर्सन के साथ आपका कंप्लीश कंप्लीशन होगा, कंप्लीट आप फील करते हैं इसी पर्सन के साथ, और किसी के साथ आपको वो खुशी भी नहीं महसूस हो सकती या फिर कंप्लीशन आप महसूस नहीं कर पाएंगे। भले आपके सामने लाखों रुपए हो, करोड़ों रुपए हो, लेकिन वो खुशी इस पर्सन के साथ जो है वो आपको कहीं पर किसी चीज में नहीं मिलेगी। तो आप तरसते हुए मुझे नजर आते हैं, साथ ही साथ आपके पार्टनर भी आपके लिए तरसते हुए मुझे यहाँ पर नजर आते हैं। मतलब वो भी वो ही फील करते हैं अनकंडीशनल लव आपके लिए, भले ये पर्सन ने एक्सप्रेस किया है या ना किया है, लेकिन इनमें इनके दिल में मोहब्बत मुझे नजर आती है। साथ ही साथ जो इन्फिनिटी सिंबल के बारे में मैंने कहा ना कि पास्ट लाइफ कनेक्शन है, पिछले जन्म में आप हो सकता है आप एक कपल थे, हस्बैंड वाइफ थे, आपका कुछ ना कुछ रिश्ता रहा होगा, प्यार किया होगा पिछले जन्म में, पिछले जन्म में मिले होंगे नहीं मिले होंगे, लेकिन इस जन्म में जरूर एक दूसरे से आप मिले हैं और रिश्ता रखना चाहते हैं। यहाँ पर आठ नंबर और इन्फिनिटी सिंबल स्ट्रांगली नजर आता है। अभी आठ नंबर आपकी बर्थ डेट हो सकती है या फिर अगस्त महीने में आपका बर्थडे हो सकता है या फिर आपके पार्टनर का बर्थडे हो सकता है, ऐसा मुझे यहाँ पर लगता है। या एट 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 आपको एंजल नंबर दिखाई देता होगा, या फिर इन्फिनिटी का टैटू आपने बनाया होगा या फिर आपके पार्टनर ने हाथ के ऊपर, ऐसा भी मुझे यहाँ पर लगता है।
तो ये पर्सन आपके बारे में बहुत ही ज़्यादा सोच रहे हैं, बहुत ज़्यादा टेंशन में आए हुए नज़र आते हैं मुझे। मतलब ये पर्सन ने अगर दूरियां बनाई हैं आपसे तो उस वक्त गुस्से में आकर दूरियां तो बना ली, अभी दूरियां बनाने के बाद इनको खुश होना था या फिर अपनी मस्ती में रहना था, लेकिन ऐसा नहीं हुआ। ऐसा उन्होंने सोचा था कि आपसे दूर जाकर ये एंजॉय करेंगे, फ्रीडम मिल गया इस पर्सन को, अभी कुछ ये नहीं है, मतलब कोई रोक टोक करने वाला नहीं है कि मुझसे मिलने के लिए आओ या मुझे मिलना है, मुझे घूमने जाना है, मुझे शॉपिंग पर जाना है, ये सब चीज़ें मुझे अभी सुननी नहीं पड़ेंगी, ऐसा सोचा होगा इस पर्सन ने। लेकिन क्या है ना, आपका ये जो बातें हैं, यही बातें इनका जीने का सहारा बन गई। मतलब यही चीज़ें इस पर्सन को याद आती है, आपका बात करने का तरीका, आपका, आप अगर झगड़ा भी करते हैं इस पर्सन के साथ तो भी इनको अभी वो प्यारा सा लगने लगा है। आपकी बातें या झगड़ा करने का अंदाज या जो गुस्सा करके नाराज़ होके बैठना, ये सब चीज़ें इस पर्सन को बहुत ज़्यादा याद आती है कि भले आप कैसे भी हैं, बहुत ही खूबसूरत हो, बहुत ही अमेजिंग हो, एज अ पर्सनैलिटी आप बहुत ही बेस्ट पर्सन हो इन द वर्ल्ड. भले आपका जो स्वभाव है थोड़ा सा बचपना हो सकता है, अम, इसमें अ, जैसे कि चाइल्डिश बिहेवियर हो सकता है आपका, थोड़ा सा ज़िद्दी टाइप का, या फिर अ, कोई चीज़ चाहिए तो छोटा बचपना अभी तक आपका नहीं गया होगा। तो ये भी बात इस पर्सन को, इस इनके चेहरे पर एक स्माइल लाती है कि आपके जैसा और कोई नहीं होगा, आप जैसे भी हैं वो आपको पसंद करते हैं। थोड़ी चीज़ें हैं आपके बारे में शायद जिसके वजह से वो पसंद नहीं आई इस पार्टनर को या हर्ट कर गई, जिसके वजह से उन्होंने आपसे दूरियां बनाई है। लेकिन दूरियां बनाते वक्त भी ये पर्सन ने, आपके पार्टनर ने यही सोचा कि मैं अभी जा रही हूँ या जा रहा हूँ, लेकिन हमेशा के लिए नहीं, लौट कर मुझे आना है तुम्हारे पास। ये इनके विचार मुझे यहाँ पर नजर आते हैं। तो अगर no contact सिचुएशन है तो 101% ये पार्टनर आपके साथ रीयूनियन में ज़रूर आएंगे। अगर ये पर्सन आपके साथ, अगर आप हस्बैंड वाइफ है, डिवोर्स लेना चाहते हैं तो यहाँ पर मुझे ऐसा लगता है कि मन बदल जाएगा। अगर ऑलरेडी डिवोर्स हुआ है तो यहाँ पर मुझे वो भी लगता है कि ये पर्सन आपको, आपके साथ फिर से रिश्ता रखना चाहते हैं। क्योंकि क्या होता है, डिवोर्स लेने के बाद भी आपने वक्त तो गुजारा है एक दूसरे के साथ, उसे कैसे मिटा सकते हैं। लेकिन डिवोर्स कब लेते हैं हम? जब गुस्से में होते हैं, जब हम नेगेटिव एनर्जी में होते हैं, तब डिवोर्स के बारे में सोचते हैं, डिवोर्स लेते हैं और ज़िंदगी बर्बाद हो जाती है, आपकी भी, आपके पार्टनर की भी। तो ऐसा कुछ हुआ होगा यहाँ पर। तो लेकिन मुझे यहाँ पर ये भी फील होता है ना कि ये पर्सन आपके साथ, जैसे कि इन्फिनिटी पहले ही आया था कि ये ज़िंदगी ज़िंदगी भर का रिश्ता निभाना चाहते हैं।
यहाँ पर मुझे इनकी फीलिंग्स में ये नज़र आता है जैसे कि ये पर्सन पार्टनर दिन रात आपके बारे में सोचते हैं, रातों रातों को ये पर्सन को नींद नहीं आती है। सोने तो जाते हैं ना, लेकिन इनके आंखों में आंसू आते हैं। आपकी भी एनर्जी हो सकती है, उनकी भी। सोने जैसे ही सोने जाते हैं ना, बस आपकी याद आती है, आपके साथ बिताया हुआ वक्त आता है और मिसिंग एनर्जी, और उसकी वजह से आंखों में आंसू रोज आते हैं, रोज रो कर ही सोते हैं आपके पार्टनर। ऐसा यहाँ पर मुझे फील होता है। इनका नाम एस लेटर से हो सकता है या फिर एल लेटर से भी हो सकता है, के लेटर से हो सकता है, वाई लेटर से हो सकता है। उसके बाद इनका लेटर, जो नाम का लेटर मुझे दिखाई देता है वो यू दिखाई देता है। उसके बाद यहाँ पर मुझे और आर लेटर दिखाई देता है। ये कुछ नाम के अक्षर अभी मुझे दिखाई देते हैं। तो मुझे यहाँ पर ये फील होता है ना कि आप, आपने बहुत ज़्यादा एहसान किए हैं इस पर्सन के ऊपर। मुसीबत के वक्त आपने हेल्प की है इस पर्सन की, और वो चीज़ें ना इस पार्टनर को रुलाती है कि आपने बहुत कुछ किया इनके लिए और इन्होंने आपको क्या दिया, दुख के सिवा और कुछ भी नहीं दिया। हमेशा आपके ऊपर गुस्सा किया है या हमेशा आपको समझे नहीं है, आपकी बात नहीं मानी है। ये सब चीज़ें मुझे यहाँ पर लगता है। ऐसे यहाँ पर मुझे लगता है कि छः दिन से या छः हफ्तों से आप दोनों एक दूसरे से दूर हैं, ऐसा मुझे यहाँ पर लगता है। तो ये जो दूरियां हैं, ये जितनी आपको तड़पाती हैं, उतनी इस पर्सन को भी बहुत ज़्यादा परेशान करके रख दिया है। मतलब इन्होंने नहीं सोचा था कि ये एक सीरियस रिश्ता रहेगा, क्योंकि यहाँ पर मुझे ये भी लगता है कि ये पर्सन का पहला किसी के साथ रिश्ता रहा है जो कि टूटा है, और अभी आपकी, आपने उनको जो प्यार दिया या इमोशनल सपोर्ट दिया उसकी भी कदर नहीं की है आपके पार्टनर ने। और ये पार्टनर को उस चीज़ का भी एहसास होता है कि जिस वक्त उनके साथ कोई नहीं था तो आप थे, और उन्होंने फिर आपको आखिर में इन रिटर्न क्या दिया, तो दुख दिया, no contact सिचुएशन दिया, हो सकता है आपको ब्लॉक भी किया गुस्से में आकर। तो ये चीज़ें इस पर्सन का भी रियलाइज़ हो रही है, धीरे धीरे उनके विचार बदल रहे हैं, आपकी तरफ देखने का नज़रिया बदलते हुए मुझे नज़र आता है कि ये अभी पॉजिटिवली आपको लेकर सोच रहे हैं, थोड़े से सीरियस भी होते हुए मुझे नज़र आते हैं। सीरियस तो इनको होना ही था, जैसे कि आप इनको लेकर सीरियस थे कि मुझे इस पर्सन के साथ रिश्ता रखना है। ये आपका दिल भी आपको कहता है, आपका मन भी यही कहता है, और अपने दिमाग से यही सोचा है कि इस पर्सन के साथ मेरा फ्यूचर। लेकिन ये पार्टनर ने इतना सीरियसली नहीं सोचा था क्योंकि इनका पहला ब्रेकअप है या आपका पहला ब्रेकअप हो चुका है, तो अभी ये किसी को इतनी आसानी से कमिटमेंट नहीं देना चाहते। और ऐसे में अगर आप दोनों के बीच no contact सिचुएशन हुआ है, नाराज़गी या झगड़ा होकर no contact है, तो ये चीज़ इस पार्टनर को बहुत ज़्यादा परेशान करती है। उनको अभी किसी भी हाल में ये रिश्ता नहीं तोड़ना है। पहला तो इनको दुख मिला है, टेंशन मिला है, अभी वो नहीं चाहते इस रिश्ते में वही हो या उनकी वजह से आपको तकलीफ हो, ऐसी इनकी सोच मुझे यहाँ पर फील होती है। तो ये पर्सन दौड़े चले आते हैं, आपकी तरफ आएंगे या आते हुए मुझे नजर आते हैं। और ये पर्सन का दिल ना आपके अंदर अटका हुआ है, इनका मन ना कहीं पर नहीं लगता है। आपके बारे में सोचना सोचना यही रूटीन रहा है इस पर्सन का। जब से आपसे दूरियां हैं तब से ये पर्सन सिर्फ और सिर्फ आपको लेकर चिंतित है या फिर आपको लेकर सीरियस होने लगे हैं। भले ये पर्सन आपके कॉल का रिप्लाई देते हैं, मैसेजेस का रिप्लाई नहीं देते हैं या देते हैं, लेकिन दिल में जो है ना वो इन्होंने मुझे लगता है कि 50% ही बताया है कि आप कितने इंपॉर्टेंट हैं या आपके बारे में, लेकिन बहुत कुछ है इस पर्सन के दिल में जो अभी तक आपको एक्सप्रेस नहीं किया है। यहाँ पर मुझे यही एनर्जी आती है जैसे कि यहाँ पर भी आई थी, आप देख सकते हैं यहाँ पर थ्री ऑफ सोर्ड्स की एनर्जी आई, तो जो ये कहता है कि पर्सन का दिल टूटा था, third party कोई तो थी इस पर्सन की ज़िंदगी में, पहला कोई था पार्टनर जिसके साथ ब्रेकअप होकर आपके साथ रिश्ता जोड़ा इस पर्सन ने, और उसके बाद आपके साथ भी इस पर्सन का नहीं जमा या फिर आपके ऊपर गुस्सा करके आपका दिल तोड़कर ये पर्सन चले गए। तो ये पर्सन को ये लगता है ना, इस पार्टनर को टेंशन इस चीज़ का है कि क्या मेरे आ, मेरे ज़िंदगी में या मेरे नसीब में भगवान ने खुशी नहीं लिखी है, जिससे भी मैं प्यार करता हूँ या जिसको भी दिल देता हूँ या जिसको भी मैं अपना समझता हूँ वो मुझसे एक तो नाराज़ होता है या फिर मुझसे मुझे छोड़कर चला जाता है या जाती है। इस टाइप के आपके पार्टनर की सोच है। बहुत ही मेंटली डिस्टर्ब्ड है, बहुत ज़्यादा डिप्रेस्ड है, बहुत ज़्यादा सैड एनर्जी में है, लेकिन आपके लिए प्यार ख़त्म नहीं हुआ। यहाँ पर आप देख सकते हैं कि सोच रहे हैं, तो वही एनर्जी candle wax में भी आते हुए मुझे नजर आते हैं कि आपके बारे में सोच रहे हैं, आपको एक हर खुशी देना चाहते हैं। हो सकता है कि आपने अपने प्रॉब्लम्स शेयर किए हैं इस पर्सन को। अगर आप बिजनेस करते हैं, उसमें तकलीफ है आपको या प्रॉब्लम्स हैं, तो इस बारे में आपने बात की है अपने अपने पार्टनर से, या अगर आपके फैमिली में प्रॉब्लम्स हैं, कोई बीमार है या कोई जैसे कि हैंडीकैप है, ऐसा मुझे यहाँ पर लगता है कोई हैंडीकैप है, कोई व्हील जैसे कि व्हील चेयर पर कोई बैठा हुआ है, ऐसा कोई बुजुर्ग इंसान है, या किसी का एक्सीडेंट हुआ है उसमें पाँव चला गया, ऐसा कोई इंसान आपके घर में है और उसका टेंशन भी आपके ऊपर है या जिम्मेदारी आपके ऊपर है, तो ये सब प्रॉब्लम्स आपकी है ना, उसमें वो आपको सपोर्ट करना चाहते हैं।
भले ये पर्सन आपको लगते हैं ना कि बहुत ज़्यादा खड़ूस हैं, बहुत गुस्से वाले हैं, लेकिन दिल के साफ हैं। जैसा आप इनको समझेंगे ना, मुझे यहाँ पर ये लगता है कि बहुत से लोगों के लिए न्यू रिलेशनशिप है। हो सकता है दो चार महीनों का रिलेशनशिप है, ज़्यादा से ज़्यादा छः महीने का रिलेशनशिप हो सकता है आप दोनों का। और छः महीने में आप आ, बहुत बार भी नहीं मिले हैं, तो कहीं ना कहीं अभी तक बहुत सारी चीज़ें आपको पता भी नहीं है इस पर्सन के बारे में, ऐसा मुझे यहाँ पर लगता है। तो यहाँ पर आ, आपके जो पार्टनर हैं, हो सकता है कि एकदम बचपना हो इनमें, जैसे कि मैंने यहाँ पर भी देखा था कि बाईस साल से लेकर अट्ठाईस साल की उम्र में हो सकते हैं, या ये पर्सन पचास या साठ साल के एज में भी हो सकते हैं, ऐसा मुझे यहाँ पर लगता है। एक तो बहुत ज़्यादा मैच्योर्ड है या बहुत ज़्यादा बचपना है, ऐसे मुझे यहाँ पर आज एनर्जी आ रही है आपके पार्टनर की। तो ये पर्सन ना आपको धीरे धीरे समझने की कोशिश कर रहे हैं, धीरे धीरे आपके करीब आने की कोशिश करते हुए नजर आते हैं, इस प्यार में इंटरेस्ट लेते हुए नजर आते हैं, अपनी गलतियां सुधार कर आपकी तरफ आने की कोशिश करते हुए नजर आते हैं। तो इनको थोड़ा सा टाइम अगर ये पर्सन ले रहे हैं ना, तो जब ये आपके सामने आएंगे तो आपको बहुत ही पॉजिटिव लगेगा। आप वही सोचेंगे ना कि हाँ, मैंने यही पर्सन को चाहा था और इस टाइप का ही मुझे परफेक्ट पार्टनर चाहिए। हो सकता है ना कि इंसान गलतियों से सीखता है और अपनी आदतें छोड़ देता है। अगर ये पर्सन को टेंशन की वजह से ये स्मोकिंग करते हैं, ड्रिंकिंग करते हैं और आपने इनको बहुत बार टोका है, इसकी वजह से झगड़े होते थे कि तुम क्यों शराब पीते हो या क्यों तुम ड्रिंक करते हो, क्यों स्मोकिंग करते हो, ये सब छोड़ दो, ऐसा आपने कहा होगा और इसके ऊपर से झगड़ा हुआ होगा। तो ये पर्सन को भी रियलाइज होने लगा कि जो भी आपने कहा इस पर्सन को वो सच कहा और वैसा ही वो करना चाहते हैं, बुरी आदतें छोड़कर वो एक अच्छे पर्सन, अच्छे इंसान बनने की कोशिश करते हुए नजर आते हैं, सिर्फ और सिर्फ आपके लिए। बस आपको खुश देखना चाहते हैं और आपकी खुशी के लिए कुछ भी कर सकते हैं, कुछ भी कुर्बान कर सकते हैं, सेक्रीफाइस कर सकते हैं, ऐसा मुझे लगता है। अभी तक इस रिलेशनशिप में अगर इक्वल गिव एंड टेक नहीं था, आपको लगता था कि मुझे प्यार तो नहीं मिल रहा है इस रिश्ते में, लेकिन फिर, फिर भी आप खुश थे कि आप उसको तो खुश रख रहे हैं, अपने पार्टनर को खुश रख रहे हैं। तो ये भी चीज़ इस पर्सन का भी रियलाइज हो रहा है कि उन्होंने आपको उतना प्यार नहीं दिया, कभी आपको अपने मन से घुमाने के लिए नहीं लेकर गए, या कभी एक अच्छे होटल में, एक अच्छे रेस्टोरेंट में, या कहीं पर अगर आपकी विश थी किसी हिल स्टेशन पर जाना है, किसी मंदिर में साथ में चलते हैं, आपने बहुत बार बोला होगा और इस पर्सन ने आपको मना किया होगा कि नहीं अभी नहीं, तुम जाओ, ऐसा। तो ये जो चीज़ों से आपका दिल टूटा था कि कोई भी बात नहीं मानते मेरे पार्टनर, तो अभी वो, वो भी करना चाहते हैं आपके साथ, वही वहाँ वहाँ जाना चाहते हैं जहाँ जहाँ आप चाहते हैं। बस आप खुश रहें, बस यही चाहते हैं ये आपके पार्टनर कि आपकी खुशी के लिए कुछ भी करने के लिए रेडी है।
तो यहाँ पर अगर मुझे ऐसा लगता है ना कि जैसे आपके पार्टनर करियर को लेकर बहुत ज़्यादा फोकस्ड है, इनका ऐसा है ना कि अभी कुछ जॉब करते हैं लेकिन बिजनेस करने का प्लान है, उसके लिए पैसे कमा रहे हैं या पैसे जोड़ने जोड़ते हुए मुझे नज़र आते हैं, या फिर आपसे सपोर्ट के लिए पूछा था इस पर्सन ने, ऐसे भी किसी की एनर्जी यहाँ पर निकल कर आती है कि आपके पार्टनर बिजनेस शुरू करना चाहते हैं लेकिन आपसे हेल्प मांगते हुए मुझे नज़र आते हैं इन्वेस्टमेंट के लिए, या आपके साथ पार्टनरशिप में बिजनेस करना चाहते हैं, ऐसी भी एनर्जी यहाँ पर निकल कर आ रही है। तो जो राशि आज मुझे यहाँ पर दिखाई देती है ना, उसमें है लीब्रा यानी तुला राशि, एरीस है मेष राशि, आ, उसके बाद यहाँ पर राशि है एक्वेरियस कुंभ राशि, उसके बाद है सैजिटेरियस धनु राशि, कैंसर है कर्क राशि, आ, उसके बाद लियो है सिंह राशि, और नेक्स्ट है यहाँ पर कन्या राशि यानी कि वर्गो। तो ऐसा मुझे यहाँ पर लगता है ना कि एक पर्सन का जादू आपके ऊपर छा गया है। मतलब आपको लगता है ना कि एक मैग्नेटिक पुल है, आपके पार्टनर को भी लगता है आपकी तरफ एक मैग्नेटिक पुल है। अभी तक ये ज़िंदगी में, अपनी ज़िंदगी के सफ़र में बहुत से लोगों से मिले होंगे, लेकिन जो अटैचमेंट आपके साथ वो फील करते हैं या जो अपनापन वो फील करते हैं आपके साथ, वो और किसी के साथ उनको फील ही नहीं होता है। और ये बात उनको परेशान करती है कि क्या, क्यों ऐसा होता है, क्या रिश्ता है हमारा जो मुझे मतलब इतना खिंचाव है आपकी तरफ। ऐसी ये बात वो कहना चाहते हैं कि मुझे बहुत ही ज़्यादा खिंचाव है, मैंने बहुत भुलाने की कोशिश की तुमको लेकिन नहीं होता है। प्यार कम नहीं होता है आपके पार्टनर का आपके लिए, यही मुझे यहाँ पर नज़र आता है। और ये दूरियां ना सहन करना बहुत मुश्किल है आपके पार्टनर को। अभी मुझे यही फील होता है इस रीडिंग में, उनकी एनर्जी यही फील होती है कि ये दूरियां जल्द से जल्द ख़त्म करना चाहते हैं, क्योंकि उनसे बर्दाश्त नहीं होता है। एक तो उनको इस चीज़ का टेंशन होता है ना, उनको ऐसा लगता रहता है कि आपको धोखा दिया, आपको चीट किया या आपका साथ छोड़ा जबकि आपको ज़रूरत थी, इस वक्त आपको ज़रूरत है। और अगर आप गुस्से में आकर कुछ ऐसा कदम उठाते हैं, किसी और का साथ आप किसी किसी और के साथ चले जाते हैं, तो कितना बड़ा प्रॉब्लम होगा। ये बात इनको सताती है, लेकिन आप ऐसा करने वाले नहीं हैं। लेकिन फिर भी इस पर्सन की सोच में, ध्यान में, माइंड में यही आता है कि आप उनको छोड़कर चले जाएंगे, आप उनको छोड़कर चले जाएंगे। अगर वो देर करेंगे आपकी तरफ आने में तो आप छोड़कर किसी और के साथ चले जाएंगे, घर बसाएंगे और वो फिर अकेले रह जाएंगे। मतलब वो खोने का डर भी है इस पर्सन के दिमाग में चलता रहता है, आपको खोने का डर। मतलब किसी भी हाल में आपको खोना भी नहीं है और अपनी मनमानी भी करना है। लेकिन अभी ऐसा नहीं होगा, आपकी बात मानेंगे, अपनी मनमानी नहीं करेंगे।
आपकी बातों के ऊपर भी विचार करेंगे, अपनी बात भी रखेंगे और दोनों एक साथ मिलकर फैसला करेंगे। और ऐसा ही होता है मैरिड लाइफ में कि एक दूसरे की बातों का रिस्पेक्ट करना बहुत ज़रूरी है। ऐसा नहीं कि आप ही डोमिनेटिंग नेचर के हैं और आपके पार्टनर को हमेशा बात करने नहीं देंगे, अपनी बात आ, किसी भी चीज़ में, किसी भी हाल में आप मनवाएंगे, ऐसा नहीं होता है। हर चीज़ का आपको रिस्पेक्ट करना होगा अगर सच में एक सीरियस रिलेशनशिप में आप जाना चाहते हैं। तो ये दूरियां बर्दाश्त नहीं हो रही है इस पर्सन को। इस पर्सन की ज़िंदगी में मुझे अकेलापन दिखाई देता है और कहीं ना कहीं मिसिंग एनर्जी दिन ब दिन बढ़ती हुई मुझे नज़र आती है। बहुत ही अच्छा वक्त रहेगा आप दोनों के बीच और जो बुरा वक्त था वो कहीं ना कहीं ख़त्म होते हुए मुझे नज़र आता है। मैजिशियन का कार्ड अगर देखा जाए तो वही है कि इस पर्सन का जादू आपके दिमाग के ऊपर, आपकी ज़िंदगी में सवार है। जब से ये पर्सन आए हैं आपकी ज़िंदगी में बहुत ज़्यादा अच्छा वक्त रहा है और बहुत खुशियाँ आपको दी हैं, लेकिन एक झटके में ये पर्सन आपसे दूर चले गए और सभी खुशियाँ, जैसे कहते हैं ना कि जो कांच का जैसे कि आईना होता है टूट कर चूरा हो गया, वैसा हो गया, मतलब आपका दिल टूट गया। और इस चीज़ का एहसास है आपके पार्टनर को कि उनकी वजह से आपका दिल टूटा। उन्होंने आपने जो सपने देखे थे आपके पार्टनर के बारे में, वो पार्टनर ने ही तोड़ दिए, तो वो फिर से वो आपको खुशी देना चाहते हैं। एक खुशी भरे दिन आपकी ज़िंदगी में आते हुए नजर आते हैं। न्यू बिगनिंग भी मुझे यहाँ पर नजर आते हैं, मतलब जो भी हुआ सो हुआ, क्योंकि पास्ट इज गॉन। पास्ट को आप फिर से रिपीट नहीं कर सकते सकते या वापस वो वक्त नहीं लेकर आ सकते, लेकिन आगे बेहतर कर सकते हैं। आप दोनों एक दूसरे का हाथ पकड़कर आधे आगे चल सकते हैं, यही मुझे फील होता है और वही आप चाहते हैं। तो बहुत ही अच्छा वक्त है, न्यू बिगनिंग है और पॉजिटिविटी भी मुझे दिखाई देती है इस रिश्ते में, जो कि मिसिंग थी। एक दूसरे के साथ ना समझना या मनमानी करना, ये भी मिसिंग था, वो भी यहाँ पर मुझे इस रिश्ते में बढ़ता हुआ नजर आता है। एक दूसरे को समझना, प्यार बढ़ता हुआ मुझे नजर आता है। तो आज के रीडिंग में इतना ही। अगर रीडिंग आपके साथ रेजोनेट किया है तो प्लीज़ मेरे वीडियो को ज़रूर लाइक कीजिए, चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब कीजिए। Thank you all of you, thank you angels and thank you universe.